आज हम बनाएंगे एक बहुत ही आसान और एकदम इंस्टेंट रेसिपी जिसे बनाने में हमें सिर्फ 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा। और खाने में ना ये आपको एकदम मलाई केक जैसी लगेगी, बट इसमें कोई केक या रबड़ी बनाने का झंझट नहीं है, झटपट से बन जाती है। और एकदम सिंपल से Ingredients जो हम सबके घर में रूटीन में अवेलेबल है उसी से बनाएंगे हम इसे। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करेंगे। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम एक Sugar Syrup यानी कि चाशनी तैयार करेंगे। तो उसके लिए एक पैन में मैं यहाँ ले रही हूँ 1 cup पानी और साथ में इसमें डालेंगे आधा cup चीनी। और फ्लेवर्स के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच Elaichi pOwder। आप इसकी जगह अपना कोई और मनपसंद फ्लेवर डाल सकते हैं। तो बस पहले इस चीनी को पानी में घुलने तक पका लेंगे मीडियम हाई फ्लेम के ऊपर। और जब ये चीनी घुल जाएगी उसके बाद हम अपनी इस चाशनी को ना मीडियम हाई फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 3 से 4 मिनट तक। इसे हमें कोई एक तार या दो तार वाली चाशनी नहीं बनाना है, बस तकरीबन 3-4 मिनट तक इसी तरह से इसे पका लेंगे। और इस चाशनी में ना थोड़ा कलर ऐड करने के लिए मैं इसमें 3 से 4 drops lemon yellow food colour के ऐड कर रही हूँ। ये बिल्कुल optional है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो बस इसे मिक्स करके अब हम अपनी इस चाशनी को 3-4 मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम के ऊपर। तो तकरीबन 4-5 मिनट तक पकाया मैंने इसे और इसी के साथ हमारी ये चाशनी बिल्कुल तैयार है। अगर आप इसे हाथ लगाकर देखेंगे ना तो ये आपको हल्की हल्की सी चिपचिपी सी फील होगी। तो हमें इसे इतना ही पकाना है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और इस चाशनी को एक साइड पर रख देंगे। और इसके बाद एक पैन लिया मैंने यहाँ और इसमें मैं डाल रही हूँ 2 cup दूध यानी कि 500 ml। और इसमें से ना तकरीबन आधा cup दूध मैं एक अलग कटोरी में रख रही हूँ, इसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और इस पैन वाले दूध में मैं साथ में ही चीनी ऐड कर रही हूँ। तो तकरीबन 3 tbsp चीनी ऐड किया मैंने यहाँ, ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। और साथ ही में फ्लेवर्स के लिए मैं इसमें आधा छोटा चम्मच Elaichi pOwder डाल रही हूँ। ये optional है, आप अपनी मनपसंद कोई भी और फ्लेवर डाल सकते हैं। और 10 से 12 Kesar के धागे, अगर आपके पास Kesar अवेलेबल नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। तो बस इसे थोड़ा मिक्स करेंगे। और इसी के साथ ना मैं इसमें आधा cup फ्रेश क्रीम ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो घर की फ्रेश Malai भी डाल सकते हैं आप इसमें। तो बस इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इस दूध को ना मीडियम फ्लेम के ऊपर थोड़ा गर्म होने देंगे। और एक तरफ ये जो दूध हमने अलग से कटोरी में निकाल के रखा था, इसमें अब हम डालेंगे 2.5 बड़े चम्मच Cornflour और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो बस इसी के साथ हमारा ये Cornflour का मिक्सचर भी बिल्कुल तैयार है। और इधर ये जो दूध हमने गर्म होने के लिए रखा था अब ये भी थोड़ा गर्म हो गया है। अब हम ना एक बार गैस की फ्लेम को थोड़ा लो रखेंगे और इसमें डालेंगे अपना ये Cornflour वाला मिक्सचर। तो इस तरह से इसे डाल के अब हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कि ये जो मिक्सचर है ना ये अच्छे से थिक ना हो जाए, एकदम कोटिंग कंसिस्टेंसी आ जाएगी इसमें। तो बस इसे लगातार चलाते ज़रूर रहिएगा ताकि जो Cornflour है इसमें कोई भी लम्स ना बने।
तो थोड़ी देर तक पकाया मैंने इस मिक्सचर को और आप देख रहे हैं कि अभी ये पहले से काफ़ी थिक हो गया है और इसे पकाते हुए ना बीच में मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम भी किया था। तो हमारा ये मिक्सचर तो बिल्कुल तैयार है। एक बार मैं इसकी कंसिस्टेंसी चम्मच से भी चेक कराती हूँ आपको। तो आप देख रहे हैं कि चम्मच को इसने अच्छे से कोट करके रखा है, तो ऐसी कोटिंग कंसिस्टेंसी चाहिए हमें इसकी। और जब आप इस तरह से इसके ऊपर गैप बना रहे हैं तो आप देख रहे हैं कि ये गैप बिल्कुल इस तरह से मेंटेन है। तो बिल्कुल इतना पकाना है हमें इस मिक्सचर को। तो बस अब हमारा ये मिक्सचर तैयार है। अब हम गैस को करेंगे बंद। और इसके बाद एक साइड पे मैंने यहाँ पर ये थोड़े से रस लिए हैं। ये नॉर्मल रस हैं जो हम रूटीन में चाय के साथ यूज़ करते हैं। इनके साथ आज हम अपनी ये डिज़र्ट बनाएंगे। तो चलिए अब हम इन सारी चीज़ों को असेंबल कर लेंगे। तो इसके लिए एक बोल लिया मैंने यहाँ और इसमें हम सबसे पहले लगाएंगे अपनी ये एक रस की लेयर। तो इस तरह से ये एक लेयर लगाने के बाद अब हम इसके ऊपर डालेंगे अपना ये Sugar Syrup यानी कि चाशनी जो हमने बनाई थी। और ध्यान रखिए कि ये जो चाशनी है ना ये हल्की सी गर्म होनी चाहिए जब आप इसे रस के ऊपर डालें, ताकि जो रस है इसे अच्छे से सोक करके थोड़े सॉफ्ट हो सकें। अगर आपकी चाशनी पड़े पड़े थोड़ी ठंडी हो गई है तो आप उसे थोड़ा पहले गर्म कर लीजिएगा इसे डालने से पहले। तो इस तरह से थोड़ी सी चाशनी से अच्छे से मॉइस्ट कर लिया इन रस को मैंने। और इसके बाद अब हम इसके ऊपर डालेंगे अपना ये मिक्सचर जो हमने अभी तैयार किया है। और ध्यान रखिए कि ये जो मिक्सचर जब गर्म होगा ना तभी डाल देंगे हम इसके ऊपर। तो जितना मिक्सचर हमने बनाया है उसमें से आधा हम इस लेयर में डालेंगे। और इसके बाद अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा ये डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा डाल रही हूँ। ये बिल्कुल optional है, अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है या आपको पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो बस इसे डालने के बाद अब हम इन सारी चीज़ों को फिर से रिपीट करेंगे। तो सबसे पहले जाएगी ये रस की एक लेयर। रस की जगह चाहें तो आप इसमें बिस्किट्स भी यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद अब हम इसे मॉइस्ट करने के लिए डालेंगे ये हल्का सा गर्म Sugar Syrup. और इसके बाद जाएगा अब हमारा ये बचा हुआ मिक्सचर। तो जितना भी मिक्सचर आपके पास बच गया हो वो सारा इस लेयर में डाल दीजिए। तो इस तरह से ये सारा मिक्सचर डालने के बाद इसे थोड़ा फैला लेंगे। और एंड में ना इसकी गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर थोड़े ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। तो मैंने यहाँ ये पिस्ता यूज़ किया है, आप अपना मनपसंद कोई भी और ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं या फिर इसे चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो थोड़े से डालेंगे इसके ऊपर Kesar के धागे, ये भी बिल्कुल optional है। आप चाहें तो इसके ऊपर रोज़ पेटल्स भी लगा सकते हैं या कोई भी अपनी मनपसंद गार्निशिंग कर सकते हैं। तो बस अब हमारा ये बोल बिल्कुल तैयार है और आप देख रहे हैं कि एकदम लेयर्स आ गई हैं इसमें। तो बस अब हम इसे फ्रिज में रख देंगे, डेढ़ दो घंटे के लिए रखिए ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा और फिर हम इसे सर्व करेंगे। तो मैंने इसे तकरीबन ना दो ढाई घंटे के लिए रखा था फ्रिज में और ये अच्छे से ठंडा भी हो गया और ये जो मिक्सचर है ना ये थोड़ा सेट भी हो गया। तो बस अब हम इसे सर्व कर लेंगे। तो है ना कितना आसान इसे बनाना, और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रीमी बनती है। तो अगर आपको मेरी पहले वो malai cake वाली रेसिपी पसंद आई थी ना, तो ये वाली रेसिपी भी आपको बहुत पसंद आएगी। और ये इंस्टेंट रेसिपी है, कोई केक या कोई रबड़ी बनाने का झंझट नहीं है, एकदम सिंपल से Ingredients के साथ बनकर तैयार हो जाती है ये। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।